नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति और अब बात करने जा रहे हैं बिहार की राजनीति को लेकर। जिस तरह से बिहार में जेडीयू और बीजेपी के गठबंधन को लेकर खींचतान सामने आते रहते हैं, खींचतान के कई कयास लगाए जाते रहे हैं। वहीं अगर बात करें यहाँ पर महागठबंधन की, जहाँ पर आरजेडी और कांग्रेस की बात करें तो आरजेडी और कांग्रेस कांग्रेस के कांग्रेस और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तान अवाम मोर्चा यानी कि हम के महागठबंधन में मतभेद खुलकर सामने आ गया है। जी हाँ, बता दें आपको कि जिस तरह से दो साल पहले ही आरजेडी की तरफ से मुख्यमंत्री का चेहरा जो है तेजस्वी यादव को बताया गया था, यानी कि बता दें आपको कि जल्द ही बिहार में विधानसभा चुनाव के लिए चुनावी बिगुल बजेगा और इसके बाद सभी पार्टियों की तैयारी अभी से ही देखने को मिल रही है। वहीं बात करें अभी हाल ही में दिल्ली में विधानसभा चुनाव है और इसके बाद सबकी नज़र जो होगी वो बिहार विधानसभा पर होगी, जहां पर अभी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। वहीं जेडीयू और बीजेपी में भी कहीं ना कहीं मतभेद सामने आते रहते हैं। कई यहाँ पर गठबंधन को लेकर कई कयास लगाए जाते हैं, गठबंधन में खटास को लेकर कई कयास लगाए जाते हैं। जिस तरह से वहीं अगर बात करें आरजेडी और कांग्रेस की, तो पहले से ही मुख्यमंत्री दो साल पहले से ही 2020 के विधानसभा चुनाव के लिए मुख्यमंत्री का चेहरा जो है तेजस्वी यादव को घोषित किया गया था। अब ऐसे में देखना होगा क्योंकि यहाँ पर जो है मतभेद खुलकर सामने आ रहे हैं। कांग्रेस और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तान अवाम मोर्चा हम के महागठबंधन के मतभेद खुलकर सामने आते हैं। यानी कि मांझी ने आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव को महागठबंधन का मुख्यमंत्री उम्मीदवार मानने से इनकार कर दिया है। मांझी ने क्या कहा है? मांझी ने कहा है कि व्यक्तिगत तौर पर उन्हें तेजस्वी यादव की मुख्यमंत्री उम्मीदवारों उम्मीदवार से कोई परहेज नहीं है, मगर जहां तक गठबंधन की बात है, मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार का फैसला सभी घटक दलों के नेता मिलकर बैठकर मिल बैठकर लेंगे, यानी कि मिल बैठकर इस पर चर्चाएं होंगी। यानी कि जहां पर बात करें अगर दो साल पहले तो वहां पर तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री के रूप में वहां पर घोषित किया गया था मुख्यमंत्री चेहरा। तो अब अगर बात करें तो यहाँ पर महागठबंधन में भी कहीं ना कहीं यहाँ पर मतभेद खुलकर सामने आ रहा है और जो मतभेद है वो कई ये कई तरह के कयास लेकर भी सामने आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से बिहार में अगर बात करें तो बिहार में जिस तरह से लालू प्रसाद यादव की रुतबा है, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का जो रुतबा है वो हमेशा से ही बिहार में एक तरह से अलग छवि बनाई हुई है। अब ऐसे में देखना होगा कि आने वाले विधानसभा चुनाव में क्या क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर जेडीयू और बीजेपी को लेकर भी कई कयास लगाए जाते हैं। तो वहीं अब आरजेडी की बात करें तो आरजेडी महागठबंधन को लेकर अगर बात करें तो यहाँ पर इस पर भी मतभेद खुलकर सामने आ रहे हैं। आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।